जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हिंदू धर्म में नवरात्रि पर्व का विशेष महत्व है। यह पर्व दुर्गा के नौ स्वरूपों को समर्पित है और इस दौरान माँ के सभी रूपों की पूजा और व्रत किया जाता है। दोस्तों, नवरात्र के प्रथम दिन माँ आदि शक्ति के प्रथम स्वरूप maa shailputri की पूजा की जाती है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि maa shailputri को कैसे प्रसन्न कर सकते हैं, maa shailputri को क्या भोग पसंद है और उनकी पूजा करते समय आपको किस रंग के कपड़े पहनने चाहिए और उन्हें कौन सा फूल चढ़ाना चाहिए और पूजा में आपको किस मंत्र का जाप करना चाहिए। और साथ ही साथ हम इस वीडियो में जानेंगे maa shailputri की संपूर्ण पूजा विधि और उनकी कथा के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नवदुर्गा के नौ स्वरूपों में से प्रथम स्वरूप है देवी शैलपुत्री का। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री के रूप में उत्पन्न होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। maa shailputri का वाहन वृषभ है, इसलिए इन्हें वृषारूढ़ा के नाम से भी जाना जाता है। इनके एक हाथ में त्रिशूल है और दूसरे हाथ में कमल का पुष्प है। maa shailputri को मातृशक्ति यानी स्नेह, करुणा और ममता का स्वरूप माना गया है। माँ बहुत ही सरल एवं सौम्य स्वभाव की हैं। आपको बता दें कि पूर्व जन्म में maa shailputri राजा दक्ष की पुत्री और भगवान शिव जी की पत्नी थीं। तब इनका नाम सती था। एक बार प्रजापति दक्ष ने बहुत विशाल यज्ञ का आयोजन किया। उन्होंने सभी राजा महाराजा व देवी देवताओं को निमंत्रण दिया, लेकिन भगवान शिव का औघड़ रूप होने के कारण उन्हें निमंत्रण नहीं दिया। जब देवी सती को अपने पिता के द्वारा विशाल यज्ञ के आयोजन के बारे में पता चला तो उनका मन इस यज्ञ में जाने के लिए व्याकुल होने लगा। तब उन्होंने भगवान शिव को अपनी इच्छा की अनुभूति कराई। इस पर भगवान शिव ने कहा कि किसी कारण से रुष्ट होकर तुम्हारे पिता ने हमें आमंत्रण नहीं किया है, इसलिए तुम्हारा वहां जाना कदाचित उचित नहीं रहेगा। लेकिन देवी सती ने भगवान शिव की बात पर विचार नहीं किया और अपने पिता के यहाँ जाने का आग्रह किया। तब भगवान शिव ने उनके बार-बार आग्रह पर वहां जाने की अनुमति दे दी। जब माता सती वहां पहुंची तो उन्होंने देखा कि उनका कोई भी परिजन उनसे प्रेम पूर्वक बात नहीं कर रहा है। अपने परिजनों के इस व्यवहार को देखकर देवी सती को बहुत ही दुख हुआ।
और तब उन्हें इस बात का आभास हुआ कि भगवान शिव की बात न मानकर उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। वह अपने पति भगवान शिव के इस अपमान को सहन न कर सकीं और उन्होंने तत्काल उसी यज्ञ की योगाग्नि द्वारा अपने शरीर को भस्म कर दिया। इसके बाद देवी सती ने पर्वतराज हिमालय की पुत्री के रूप में पुनः जन्म लिया और देवी शैलपुत्री के नाम से जानी गईं। दोस्तों, माँ शैलपुत्री की पूजा करने से वैवाहिक जीवन में सुख आता है या जिन कन्याओं का विवाह नहीं हो रहा है वह भी माँ शैलपुत्री की पूजा करके योग्य वर की प्राप्ति कर सकती हैं। माँ शैलपुत्री की पूजा करने से विभिन्न सिद्धियों की भी प्राप्ति की जा सकती है। माँ सौम्य स्वभाव की हैं और भक्तों की सारी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी करती हैं। आपको बता दें कि maa shailputri की पूजा करते समय आप लाल या पीले रंग के वस्त्र धारण करें और कलश स्थापना करके इनकी पूजा की शुरुआत की जाती है। इसके बाद आप एक लकड़ी की चौकी पर लाल वस्त्र बिछा लें और इसके ऊपर केसर से संग लिखें या फिर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। अब इसके ऊपर maa shailputri की प्रतिमा स्थापित करें। फिर रोली कुमकुम अक्षत आदि अर्पित करें और maa shailputri को सफ़ेद कनेर का पुष्प चढ़ाएं या फिर लाल गुड़हल का फूल अर्पित करें। और maa shailputri को गाय के घी का भोग लगाना बेहद शुभ माना गया है। फिर इसके बाद धूप दीप जलाएं और तत्पश्चात maa shailputri के मंत्र ओम संग शैलपुत्री दिव्य नमा मंत्र का जाप कम से कम 108 बार करना चाहिए। फिर मंत्र पूर्ण होने के बाद maa shailputri के चरणों में अपनी मनोकामना जरूर बोलें और माता से प्रार्थना करें तथा श्रद्धा पूर्वक माता की आरती कर पूजा को विधिवत संपन्न करें। तो बोलो माँ शैलपुत्री की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।